दोस्तों, मुझे कमेंट्स में आए दिन रोज रोज बच्चे एक ही चीज बोलते रहते हैं कि आपको लिंग्विस्टिक्स पर एक वीडियो बनानी चाहिए। ये लिंग्विस्टिक्स क्या है हमें समझ में नहीं आता। कई बच्चों को लिटरेचर पढ़ते वक्त लिंग्विस्टिक्स भी पढ़नी पड़ती है, क्योंकि नेट की प्रिपरेशन करने वाले बच्चों को लिंग्विस्टिक्स के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में मैं आपको चार से पाँच मिनट में समझाने की कोशिश करूंगा, जो आपको एक घंटे में भी जानने को नहीं मिलेगा। वैसे तो इसको एक वीडियो में समझ पाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन मैं इस वीडियो में जान झोंकने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, मैं कोशिश कर रहा हूं कि इस वीडियो में मैं आपको समझा सकूं कि ये लिंग्विस्टिक्स क्या है। मैं एक छोटी सी कोशिश कर रहा हूं, एक छोटा सा ट्राई कर रहा हूं इस वीडियो को बनाकर कि आपको ये समझ में आ भी पा रहा है या नहीं। चलिए वीडियो खत्म होने के बाद में मिलते हैं। तो लिंग्विस्टिक्स क्या है? सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं इसको समझाने की कोशिश करूं तो किसी लैंग्वेज को साइंटिफिकली स्टडी करना लिंग्विस्टिक्स कहलाता है। हिंदी में हम इसे भाषा विज्ञान भी कह सकते हैं। तो लिंग्विस्टिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें लैंग्वेज को साइंटिफिकली स्टडी किया जाता है। अब आप पूछोगे साइंटिफिकली स्टडी करने का मतलब लैब वैब बनाकर इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ करके स्टडी किया जाता है क्या? तो हाँ दोस्तों, जैसे देखो इसको बोलते हैं ऑसिलोग्राफ। इसमें साउंड की तरंगों को, वेव्स को इलेक्ट्रिक एनर्जी में ट्रांसलेट किया जाता है। ये एक इंस्ट्रूमेंट है। इसी की तरह साउंड स्पेक्ट्रोग्राफ, सोनोग्राफ, ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स मैं आपको गिनवा सकता हूँ जिनसे साउंड्स को स्टडी किया जाता है। अब आप मुझसे ये पूछोगे कि सर आप तो साउंड को स्टडी करने की बात कर रहे हो, आप यहाँ पर लैंग्वेज को स्टडी करने की बात नहीं कर रहे हो। तो दोस्तों लैंग्वेज किस चीज़ से बनती है? देखो लिंग्विस्टिक्स में वाइड चीज़ें देखी जाती है। मतलब लिंग्विस्टिक्स मान लो एक बहुत बड़ा बरगद का पेड़ है, इसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं जिनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अंदर हम सब कुछ स्टडी करते हैं साइंटिफिकली, जैसे साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है, लैंग्वेज कैसे बनती है, लैंग्वेज का डेवलपमेंट कैसे होता है। क्योंकि इस लिंग्विस्टिक सब्जेक्ट के आने से पहले एक सब्जेक्ट चलता था पहले Philology, उसके अंदर ये लैंग्वेज को पढ़ा जाता था। लेकिन Philology में कमी क्या थी? कमी ये थी कि उसमें सिर्फ कंपैरिजन चलता था, एक लैंग्वेज का कंपैरिजन दूसरी लैंग्वेज से करते थे, इसलिए उसको कंपैरेटिव Philology भी कहा जाता है। और आज की डेट में अगर हम देखें तो Philology लिंग्विस्टिक्स से बहुत अलग है दोस्तों। कैसे अलग है? Philology में प्राइमरीली रिटन लैंग्वेज पर फोकस किया जाता था कि रिटन लैंग्वेज की हिस्टोरिकल डेवलपमेंट कैसे हुई, उस पर फोकस किया जाता था। कंपैरिजन करके देखा जाता था कि इस लैंग्वेज का रिलेशन किसी दूसरी लैंग्वेज से या कल्चर से तो नहीं। लेकिन लिंग्विस्टिक्स में रिटन लैंग्वेज के साथ साथ स्पोकन लैंग्वेजेस पर भी फोकस किया गया, मतलब स्पोकन लैंग्वेजेस को प्रायोरिटी दी गई। इसमें लैंग्वेज की नैरो पिक्चर नहीं बल्कि वाइड पिक्चर देखी जाती है। अब मैं धीरे धीरे जैसे जैसे समझाना शुरू करूंगा दोस्तों, ढंग से चीजें समझ में आने लगेगी। मैं समझाता हूं, आपको सब समझ में आ जाएगा। लिंग्विस्टिक्स में एक ब्रांच होती है जिसमें स्पीच और साउंड्स को स्टडी किया जाता है, उसको phonetics बोलते हैं दोस्तों।
जिसमें स्पीच और साउंड को स्टडी किया जाता है उसे क्या बोलते हैं? phonetics. और जिसमें फोनीम्स को स्टडी किया जाता है, फोनीम्स क्या होते हैं दोस्तों? मतलब यूनिट्स ऑफ साउंड्स। जब साउंड्स की यूनिट्स बनती है ना, जैसे cat, bat, hat, bad, in units को जिसमें स्टडी किया जाता है उसको कहते हैं Philology. ठीक है, अब इन यूनिट्स से बनते हैं वर्ड्स। उन वर्ड्स को जिसमें स्टडी किया जाता है ना उसको बोलते हैं मॉर्फोलॉजी। क्या बोलते हैं? मॉर्फोलॉजी। अब उन्हीं वर्ड से बनती है फ्रेजेस और सेंटेंसेस। इन फ्रेजेस और सेंटेंसेस को जिसमें स्टडी किया जाता है उसको बोलते हैं सिंटैक्स। और उन्हीं फ्रेजेस और सेंटेंसेस से बनते हैं लिटरल मीनिंग्स, जिनको हम स्टडी करते हैं सेमेंटिक्स में। और फिर आता है उस चीज का कॉन्टेक्स्ट जानना, जिसको हम पढ़ते हैं प्रैग्मेटिक्स में। ठीक है, तो ये सारी ब्रांचेस है लिंग्विस्टिक्स की। यानी मैंने कहा था ना, लिंग्विस्टिक्स एक बड़ा बरगद का पेड़ है और ये सब उसकी ब्रांचेस है। पहले आती है वो ब्रांचेस जिसमें हम साउंड को स्टडी करते हैं, जैसे phonetics और Philology. फिर आती है वो ब्रांचेस जिसमें हम साउंड के स्ट्रक्चर्स को स्टडी करते हैं, जैसे मॉर्फोलॉजी और सिंटैक्स। और फिर आती है वो ब्रांचेस जिनमें उन स्ट्रक्चर्स के मीनिंग्स को समझा जाता है, जिसमें आते हैं सेमेंटिक्स और प्रैग्मेटिक्स। तो अलग-अलग डायमेंशंस में हम लिंग्विस्टिक्स को स्टडी करते हैं, साउंड के डायमेंशन में भी, स्ट्रक्चर के डायमेंशन में भी और मीनिंग के डायमेंशन में भी। अगर मैं और ज़्यादा डीप जाकर समझाने की कोशिश करूं तो इन ब्रांचेस के अंदर भी ब्रांचेस होती है दोस्तों, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
अब मैं उम्मीद करता हूं आपको इस छोटी सी वीडियो से लिंग्विस्टिक्स का एक ब्रीफ ओवरव्यू जरूर मिला होगा कि ये लिंग्विस्टिक्स आखिर है क्या। अब आपको समझ में आया तो भी कमेंट में लिखिए, अगर नहीं आया तो भी कमेंट में लिखिए। मैं इस पर और भी वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही।